हेलो एवरीवन, आज हम बताने वाले हैं आपको कि probability and statistics के लिए एक बेहतर बुक कौन सा हो सकता है। हम ऐसा नहीं बताएंगे कि बहुत सारे फॉरेन राइटर का बुक आपको बता दें और आप उसमें बहुत सारे पैसे लगा लें तो वो आपको फिर बाद में समझ ही ना आए, तो ऐसा भी नहीं बताने जा रहे हैं। हाँ, एक ऐसा बुक्स जो लगभग स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे से समझ आने वाला है, है ना। तो कुछ दो तीन बुक्स है मेरे पास, जैसे कि जो भी बच्चे झारखंड के यूनिवर्सिटीज़ के हैं तो वे लोग इस बुक्स को जानते होंगे probability and statistics के लिए। जैसे कि अगर आप बी बी एम क्यू से हैं, वी बी यू से हैं, तो आप लोग के लिए एक आ, ऐसा कह सकते हैं कि लालजी प्रसाद का बुक बड़ा फेमस है, तो लालजी प्रसाद का भी आता है probability and statistics. तो ये बुक है probability and statistics, आप इससे पढ़ सकते हैं। लेकिन इससे एक बेहतर बुक है आपके पास, हम कोई एक ही बुक बताएंगे आपको लेने के लिए। तो देखिए, एक बुक तो आपके पास ये है probability and statistics, आप इसे ले सकते हैं। और एक बुक है यहाँ पे कुछ दो तीन राइटर्स मिल करके इसको लिखे हैं, जिसका नाम mathematical statistics. वो सारी चीज़ें हैं जो आपको एक probability and statistics में चाहिए होंगी B.Sc mathematics में, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटीज़ का हो, लगभग यूनिवर्सिटीज़ के probability and statistics वाले सिलेबस इसमें कवर है। तो आप ये बुक्स ले सकते हैं, mathematical statistics, है ना। कुछ यहाँ पे है, ये राम प्रसाद पब्लिकेशन का है, आगरा का, इंडियन ऑथर का ही है, इसमें दो तीन ऑथर हैं। तो ये बुक बहुत परफेक्ट है, इसको भी आप ले सकते हैं। और एक बुक और है जो इससे भी परफेक्ट है, उसको आप लोग ले सकते हैं। ये है कुछ ऐसा, देखिए B.Sc mathematics के लिए एस सी गुप्ता का ये बुक है, है ना, वी के कपूर, एस सी गुप्ता का वी के कपूर। तो ये बुक भी बहुत परफेक्ट है, इस बुक को ले सकते हैं। आता क्या नाम से है, फंडामेंटल ऑफ mathematical statistics, है ना, ट्वेल्थ एडिशन का ये है, मतलब ये बारहवां एडिशन है इस बुक का। ये बुक भी बहुत अच्छा है, आप लोग अगर इसको ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। मेरे पास भी ये दूसरा कॉपी हुआ करता था, फट जाने की वजह से मैंने इसको फिर से वापस से परचेज किया है। तो यहाँ पे आप जाएंगे, जब इसका आप कंटेंट्स देखेंगे तो आप देख पाएंगे कि लगभग यूनिवर्सिटीज़ के सारे जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, अगर आप देखेंगे तो इसका सिलेबस मैच करता है, लगभग यूनिवर्सिटीज़ का सिलेबस इसके अंदर कवर, कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स भी हैं। तो अब आपके पास तीन ऑप्शंस हैं, आप तीन में से कोई अगर एक लेना है तो आप इसे फॉलो कर सकते हैं, है ना। और ये भी बुक कोई बुरा नहीं है, तो वो प्राइसिंग के ऊपर डिपेंड है। इसका कुछ सात सौ पचास रुपये का लगभग ये बुक्स है, और ये कुछ है शायद ढाई सौ या तीन सौ रुपये तक का बुक है। अगर आप झारखंड की यूनिवर्सिटीज़ से हैं तो आप इसे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि लगभग सिलेबस आपका इसमें टैली करता है। और बाकी आप डी यू से हैं या फिर और बाहर अदर यूनिवर्सिटीज़ से हैं तो आप इसको ले लीजिए। मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप इसी बुक को लीजिए। और बहुत ज़्यादा परेशानी हो रहा है कि फॉरेन राइटर ले लिए, ये वो ले लिए, इसको अगर पढ़ के आप मतलब कंप्लीट करते हैं इस बुक को, तब आप किसी फॉरेन राइटर को फॉलो करेंगे, बहुत मज़ेदार तरीके से समझ आएगा। इसे आप लोग फॉलो कर सकते हैं probability and statistics के लिए। Thank you.